हेलो एवरीवन, हम कर रहे थे संधि का टॉपिक। कल हमने स्वर संधि कंप्लीट कर ली थी। एक बार से फिर से क्विक रिवीजन ले लेते हैं। संधि दो शब्दों से मिलकर बना है, सम प्लस धी। सम मतलब समान, धी मतलब एकत्रित करना, यानी इसका मतलब है जोड़ना, एक तरह से योग करना, समझौता करना होता है वैसे तो संधि का मतलब, लेकिन यहाँ पे जोड़ना यानी दो वर्णों का मेल क्या होता है, संधि होती है, ठीक है ना। शब्दों का मेल नहीं होता, ध्यान रहे। कई बार डेफिनेशन में पूछ लिया जाता है कि संधि किसको कहते हैं, फिर ऑप्शन में दिया जाता है वर्णों का मेल, शब्दों का मेल, तो आपने ध्यान रखना है कि दो वर्णों का मेल संधि होता है, ठीक है ना। संधि क्या होता है, दो वर्णों का आ, मेल, ठीक है ना। और संधि विच्छेद, विच्छेद मतलब अलग करना, छेद करना, छेद करना यानी संधि विच्छेद मतलब अलग अलग करना। जैसे ए है, ए को अलग करेंगे तो ए प्लस ई हो जाएगा, ठीक है ना। और संधि के तीन प्रकार हमने पढ़े थे, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि क्या होती है, स्वर का स्वर से मेल, ये हमने कल कर लिया था, कौन से स्वर में कौन से स्वर का मेल है, फिर भी एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं अभी आज भी। और व्यंजन संधि आज हम करेंगे, व्यंजन संधि के साथ विसर्ग संधि भी कर लेंगे साथ में। विसर्ग संधि में तो क्या होता है, विसर्ग के साथ या तो स्वर का मेल मिलेगा या व्यंजन का मेल मिलेगा। व्यंजन संधि में स्वर का व्यंजन से भी हो सकता है, व्यंजन का स्वर से भी हो सकता है और व्यंजन का व्यंजन से भी हो सकता है, ठीक है ना, मेल। अब देखते हैं स्वर संधि के क्या हमने पढ़ा था। स्वर संधि में क्या होता है, स्वर का स्वर से ही मेल होता है और स्वर संधि पांच प्रकार की होती है। दीर्घ संधि, दीर्घ संधि यानी ए, ए का ए से ही मेल, ई का ई से मेल, ऊ का ऊ से मेल, रे का रे से मेल, यानी सेम अल्फ़ाबेट का जब मेल होता है, यानी वर्णों का सजातीय मेल, सजातीय मतलब एक ही जाति का, ए आ एक ही जाति के ई ई, ऐसे ही दीर्घ ई हो जाती है, आ हो जाता है ई ऊ, ठीक है ना, ये होता है दीर्घ। गुण, गुण संधि क्या हमने पढ़ा था, जिसमें ए की मात्रा मिलेगी, ए की ओ की, है ना। वृद्धि संधि में क्या होता है, वृद्धि मतलब बढ़ गया, बढ़ गई, ए की मात्रा थी ना गुण में, तो इसमें डबल मात्रा मिलेगी, ऐ की मात्रा या औ की मात्रा। यण संधि में हमने क्या पढ़ा था कि आधा अक्षर मिलेगा और उसके आगे य या वह, य वह के पहले क्या मिलेगा, आधा अक्षर मिलेगा, ये पहचान थी। और अयादि संधि में अय आ, अय आया अव आव, है ना, ये पढ़ा था। जैसे पौ प्लस अन पवन, पौ पौ पई प्लस अन पवन और पौ प्लस अन पावन, है ना, पौ औ की मात्रा लगी तो आवन, ठीक है ना। ये पांच प्रकार हमने कर लिए थे, ठीक है। फिर भी हमने देख लिया दीर्घ संधि, दीर्घ स्वर संधि में क्या था, सजातीय मेल, ठीक है ना, ए का ऐसे, ठीक है ना, ऐसे मिल गया, ई बड़ी ई, ठीक है ना, ये कुछ हमने कर लिए थे। फिर हमने क्या किया था, आगे देख लेते हैं, ये तो स्वर संधि है। अब गुण संधि में क्या था, ए की मात्रा, ओ की मात्रा या अर की मात्रा, ठीक है ना। ए आई जैसे दिनेश, रमेश, नरेश, एक एक मात्रा दिखेगी ऊपर, है ना।
ए का ई से मेल। वृद्धि संधि में क्या होता था? वृद्धि हो गई थी, यानी कई ऐ दो मात्रा मिलेगी ऊपर, सबसे आसान पहचान है इसकी, है ना। और यण संधि में क्या था? कोई भिन्न स्वर मिलेगा, आधा अक्षर मिलेगा पहले, फिर ये से पहले या वैसे पहले, ठीक है ना। वैसे जैसे देव स्वागत है ना, स्वागत से पहले आधा स है, सु प्लस आगत, ऊ में कोई भिन्न स्वर मिल जाए, ई में कोई भिन्न स्वर मिल जाए, री में कोई भिन्न। लेकिन जो दीर्घ संधि थी ना उसमें ई का ई से ही मेल था, भिन्न नहीं था वहाँ पे, ठीक है ना। आगे हम देख लेते हैं अयादि संधि में क्या था, ए का कोई भिन्न स्वर आया आया अब अब, ये तो आसान। जैसे गायक आया देख लेते हैं हम, यहाँ पे है क्या, देखो ए है, यहाँ पे यह है, आया आया, ठीक है ना, आ की मात्रा है, फिर यह है आया, ठीक है ना, ये ये तो अलग से पहचान में आ जाती है। अब व्यंजन संधि आज देख लेते हैं। व्यंजन संधि में क्या होता है, व्यंजन का स्वर से मेल हो सकता है, स्वर का व्यंजन से मेल हो सकता है, या व्यंजन का व्यंजन से भी हो सकता है। ये थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक है, लेकिन हम आसानी से पढ़ेंगे इसको। देखो पहला अक्षर पांचवें में बदल जाता है और न या मैं मिलता है पांचवें में, ठीक है ना। पंचम नम याद होगा, पंचम नम, ये ट्रिक बना लिया हमने, पंचम नम, ठीक है। अब देखे आधा पंचम अक्षर अधूरा मिलेगा, अधूरा मतलब आधा मिलेगा। जैसे देखो आधा न है ये, ठीक है ना। जगत प्लस नाथ, तो जगत ए में क्या मिल गया, न, जगत प्लस नाथ, तो जगन्नाथ हो गया। यानी ये जो तय था ना, ये अपने पांचवें में चला गया। हमने वर्णमाला का टॉपिक पहले इसलिए किया था ताकि हमें सारे अल्फ़ाबेट रिवीजन हो जाए, वैसे तो आते तो हैं ही हमें। त थ द ध न, तो त का पांचवा अक्षर क्या होता है, न होता है, और तो हमने क्या बना दिया, न, ठीक है ना। अब सदमार्ग, अब तय का, तय का क्या होता है, पांचवा अक्षर न होता है, तो हमने जो तय है इसका आधा न बना जाती है। अब देखो अंग है, क ख घ घ अंग, तो हमने पांचवें अक्षर का अगर तोड़ेंगे तो हम क प्लस मैं, अब देखना है या तो न से मिलेगा या मैं से मेल मिलेगा, और पहला अक्षर क्या हो जाएगा, पांचवा अक्षर बन जाएगा। न या मैं से अगर पहले अक्षर का मेल होगा तो वो अपना सातवां बन जाएगा, सॉरी सातवां नहीं पांचवा बन जाएगा, ठीक है ना। जैसे ये वो हमने किए थे ना पांचवें जो अनुनासिक थे, अंग, ये, अण, न, मैं, ये सारे कहते पांचवें अक्षर थे। जैसे चित्त प्लस मैं, अब मैं का किसे, त से, त का पांचवा अक्षर क्या होता है, त थ द ध न, तो आधा न हो गया। अब सट, ट, ट का देखो, ट का क्या होता है पांचवा अक्षर, ट ठ ड ढ अण, अण होता है, तो आधा अण हो गया, पूरा अण तो ऐसे होगा, अण काली, और फिर हमने यहाँ पे अण बना दिया। अब पता चल गया कैसे बना, यानी न या मैं से पहले अगर कोई भी कोई भी अक्षर दिख जाता है, हमने 25 जो स्पर्श व्यंजन हमने कहे थे, स्पर्श स्पर्शी जो 25 थे, कचट तप, वो कचट तप में अगर पहला कोई भी क च ट त, प, कोई भी आ जाता है तो हम उसका पांचवा बना देंगे उसी की लाइन वाला, ठीक है। अब दूसरा नियम देखो, अगर मैं से वर्ग स्पर्शी, वही पच्चीस है वर्ग स्पर्शी, देखो कचट तप वाली लाइन है ना, और उससे पहले मैं है तो अनुस्वार होता है, मैं का क्या बन जाएगा, अनुस्वार बन जाएगा। जैसे संविधान, संविधान तो सम प्लस विधान, ठीक है ना, सम प्लस विधान तो क्या बन गया, संविधान। ये क्या बन गया, आधा मैं अनुस्वार बन गया यहाँ पे। सम प्लस गम संगम, सम प्लस चय समचय, सम प्लस धी तो संधि, ठीक है ना। तो ये, ये क्या बन गया, अनुस्वार बन गया, ठीक है ना। कई बार हम समझ भी नहीं पाते कि ये आधा मैं कैसे बन गया, तो ये संधि से हमें समझ में आ रहा है कि ये जो अंक की बिंदी है ये अनुस्वार कैसे बना, ये संधि में सम प्लस धी, ठीक है ना, तो अनुस्वार बन जाता है। अगर मैं से आगे कोई भी स्पर्श स्पर्श जो सी वर्ग वाला पता नहीं जीभ क्यों ततलाने लग गई, स्पर्शी व्यंजन मिल जाए। स्पर्शी व्यंजन क्या होता है, क कबूतर से लेकर म मछली तक जो भी ये पच्चीस वर्ग होते हैं कचट तप वाले पाँच पच्चीस वर्ण, अगर ये आ जाए, कोई भी आ जाए तो मैं का क्या हो जाएगा, अनुसार बन जाएगा, अंक की बिंदी लग जाएगी ऊपर, ठीक है। अब दूसरा नियम देखो अगला, त, त के आगे अगर ज या झ आ जाए या च या छ आ जाए तो या ल आ जाए तो उसका क्या बन जाता है, देखो त का क्या बन जाएगा, ज बन जाएगा। अगर ज या झ हो, त का क्या बन जाएगा, च बन जाएगा, और यहाँ पे त का क्या बन जाएगा, ल बन जाएगा, ठीक है ना। ल है तो आधा ल बन जाएगा, च है तो च बन जाएगा, छ है तो भी च बन जाएगा, पहला पहला अक्षर में। अगर ज और झ है तो ज बन जाएगा। देखो सत प्लस जन, अब तय से पहले क्या है, ज है, वो पहला पजल मत होना, दोबारा से वीडियो देख के एक बार अपने खुद से हाथ से लिखोगे ना तो अच्छे से याद हो जाएगा। वो मैं था, पहला वाला हमने जो किया था, मैं के आगे स्पर्श व्यंजन थे। अब ये तय है, तय से आगे अगर यहाँ पे ज सत प्लस जन, तो तय का क्या बन गया, ज बन गया। यहाँ पे देखो उत प्लस जवल, ये आधा जय है और तय का तो आधा जय बनाना ही है, ठीक है ना। यहाँ पर भी हमने तय का आधा जय बनाया था, ये पूरी जय थी तो पूरी जय लिख दी, ये तय का आधा लिखा। अब यहाँ पे आधा जय है और यहाँ पे तय का क्या बनाएँगे हम, आधा जय बनाएँगे, तो दोनों आधी जय लगेंगी ये, ठीक है ना। उज्जवल, तो उज्जवल हम कैसे लिखेंगे, उत प्लस जवल, जवल तो ऊ तो पहले से ही है और ये तय के नाम का आधा जय और ये आधा जय है ही, तो ये ऐसे बनेगा उज्जवल, ठीक है। अब सत प्लस चरित्र, अब च है तो तय का भी क्या बन जाएगा? च बनेगा सच्चरित्र। उत प्लस ला, लास उत उल्लास तो ये तय का ल बन जाएगा। अगर ल है तो ल ही बनेगा, च छ छ है तो च बनेगा, अगर ज है तो ज बनेगा, ठीक है। ये ये एक रूल है। अब तय से पहले स आ जाए तो तय के बाद देखो ये स सलगम वाला आ जाए तो तय का तो आधा च बन जाएगा और छ का आधा छ आधा छ बन जाएगा, ये आधा है भाई। तय स का आधा छ बन जाएगा और स छ स छ त च हम्म, ठीक है। तो उत प्लस श्वास तो उच्छ्वास हो जाएगा। ये जो स है, जो आधा स है, श का छ बन जाएगा और त का आधा च बन जाएगा। ये रूल है भाई, नियम है संधि के, ये याद करने ही पड़ेंगे, कोई ट्रिक नहीं है। त च बन जाएगा और स छ बन जाएगा, उत प्लस छवास तो उच्छ्वास हो जाएगा। तय का हमने च बना दिया और आधा च और स का छ बना दिया तो क्या बन गया? उत प्लस श्वास यानी उच्छ्वास, ठीक है ना। और व्यंजन संधि है इसमें। अब अगला नियम देखो, पहले का तीसरा बनाना है। पहला जो वर्ण है क है, क ख ग, तो तीसरा ग होता है ग, तो तीसरा बनाना है, ठीक है ना। अगर पहले के प्लस में तीसरा चौथा पांचवा आ जाए या या अलावा आ जाए, या अलावा हमने पते थे ना अंतस्थ व्यंजन थे ये, य और वह आधे स्वर बोले जाते थे, र प्रकंपित था, ल पार्श्विक था। पार्श्विक कैसे है? क्योंकि ल बोलते समय साइड में से हवा निकल जाती है, ल ऊपर जीभ टच करती है और साइड में से हवा निकल जाती है, तो इसको पार्श्विक बोलते हैं वर्ण। और सभी स्वर में से कोई भी स्वर आ जाए तो देखो कैसे था ये, क क है तो क का तीसरा क्या होता है ग, च का तीसरा क्या होता है ज, ट का तीसरा क्या होता है ड, प का तीसरा क्या होता है म, ब, प फ ब, त थ द, ठीक है ना। तो ये आ जाए या अलावा आ जाए या एन आर से लेकर औ और तक कोई भी आ जाए तो ये नियम लागू होगा कि पहला वर्ण है जो वो तीसरा बन जाएगा, पहला वर्ण है जो तीसरा बन जाएगा। ये अभी हम नियम पढ़ रहे हैं, जब हम प्रैक्टिस सेशन करेंगे ना तो उसमें हमें सारे नियम याद आते रहेंगे और हम अच्छे से करते रहेंगे। अभी थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, मैं पहले से ही बता रही थी कि व्यंजन संधि थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं है। अब देखो ये, लेकिन ये अधूरे रहेंगे भाई। तीसरा जो वर्ण मिलेगा ना, जो ग ज ड द ब, ये ती, तीसरे वर्ण है ना वो अधूरे रहेंगे। जैसे दिक प्लस गज, अब दिग्गज, दिग्गज हो गया ना, दिक प्लस गज, ये पहला वर्ण के साथ जो ये जो क है पहला वर्ण है, इसके साथ तीसरा वर्ण मिल गया तो ये भी तीसरा बन जाएगा।
चाहे चौथा बनो तो भी तीसरा ही बनेगा, पांचवा होगा तो भी तीसरा बनेगा, यहाँ पे स्वर होगा तो भी तीसरा ही बनेगा, ठीक है ना। अब देखो ग का क्या बन जाएगा, क का ग बन जाएगा, ये तो ग सेम टू सेम रहेगा, ये तो सेम टू सेम रहेगा। जो ये क है पहला, इसका तीसरा बन जाएगा, यानी आधा ग बन जाएगा। ये हलंत है ना, इसका मतलब आधा है ये। इसको ऐसे लिख लो या ऐसे लिख लो, एक ही बात है, लेकिन ऐसे लिखते हैं। सत प्लस आचार, देखो यहाँ पे स्वर आ गया, तय के आगे अगर स्वर आ जाए, तय के आगे नहीं किसी भी पहला वर्ण के आगे सत, अब त है तो तय का क्या बन जाएगा, तीसरा वर्ण, त थ द, तो तीसरा वर्ण क्या बन गया, द, आधा द बन गया, तो सदाचार कैसे बना, ये तो आधा द बन गया, ये आ है, द में आ मिला दिया तो दा हो गया, ठीक है। स तो पहले से ही था और त में आ मिला दिया तो दा हो गया, और फिर ये चार था, ये चार लिख दिया, ठीक है, तो क्या हो गया, सदाचार। पता चला कैसे बना? देखो ये तय है, ये तीसरे में बन गया तय थ द, और इसमें ये आ मिला दिया, यानी दो वर्णों का मेल है, तय का और द का, इन दो वर्णों का मेल है, संधि है, ठीक है ना। पहला वाला और पीछे वाला तो सेम टू सेम लिख देगा। अच प्लस अंत, अब देखो च है, च छ ज, तीसरा वर्ण च का क्या हुआ, ज, तो त का तो आधा ज बन गया और इसमें ए मिल गया, ये ए मिल गया तो पूरा ज हो गया, और आधा न और त लास्ट में था वो सेम टू सेम लिख दिया, ये आधा ए, ये ए ए का लिख दिया। अब दो वर्णों का मेल कैसे है संधि, तो ये च और ये ए, ये दोनों मिक्स हुए हैं, और रूल के मुताबिक च के आगे, च के आगे नहीं, मतलब कोई भी अगर कचट तप में से कोई भी यहाँ पे हो, कचट तप में से कोई भी यहाँ पे हो और यहाँ पर उसका सब जो वर्ग संधि है उसका तीसरा चौथा पांचवा हो या रलव हो या कोई भी स्वर हो, तो इसका तीसरा बना देते हैं हम, ठीक है ना। कचट तप को तीसरे में बढ़ा देंगे, उसी के तीसरे में बनाएंगे जिसमें वो है, ठीक है। अब जैसे भगवत प्लस गीत, अब देखो ये गीत ग तीसरा वर्ण है और द त है ना, ये पहला वर्ण है कचट तप त त थ द, तो तीसरा त का क्या बन गया, द बन गया, ठीक है ना। तो आधा द लिख दिया और गीत का गीत लिख दिया, तय का आधा द बन गया, तो भगवत गीत हो गया, ठीक है। ये विसर्ग संधि इतनी ही थी मेरे ख्याल से। तीन चार बार अगर आप वीडियो को देख लोगे या खुद के हाथ से लिख के प्रैक्टिस कर लोगे ना तो इजी है, ज़्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे विसर्ग संधि देखो, विसर्ग संधि में क्या होता है, विसर्ग के साथ या तो स्वर का मिले, मिल, मेल मिलेगा या विसर्ग के साथ व्यंजन का मेल मिलेगा, ठीक है ना। अब नियम, नियम क्या है, देखो विसर्ग के साथ अगर क ख आ जाए, ट ठ आ जाए, प फ आ जाए, तो विसर्ग का स षटकोण आधा षटकोण बन जाएगा।
च छ आ जाए तो आधा स ये स बन जाएगा सलगम वाला। अगर त थ आ जाए तो ये स बनेगा। फिर से याद रखो, क ख यानी कबूतर टमाटर पतंग, यानी कबूतर टमाटर खाकर पतंग उड़ाएगा तो षटकोण बन जाएगा, कबूतर षटकोण जैसा, पतंग षटकोण जैसा लग रहा है। अगर विसर्ग के साथ चरखा आ गया तो चरखा काटा तो सलगम, या और बना दो शेर, हाँ चरखा काटा तो मतलब शेर बन जाएगा भाई, सारा काम बन जाएगा घर का। और तरबूज खाएगा तो यानी तलवार उठाएगा तो सपेरा आ जाएगा। कुछ भी मुझे अच्छी सी ट्रिक नहीं आ रही, देखो अच्छी ट्रिक नहीं लग रही, मुझे खुद खुद भी नहीं लग रही, बस आप कुछ कैसे भी करके याद करना हमें। तो ट ठ ये हो तो आधा स बनेगा, विसर्ग के आगे च छ हो तो ये स बनेगा, त थ हो तो ये मिलेगा। ये नियम हमने याद रखना है। अब देखो कुछ एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल से और भी हमें क्लियर हो जाता है। लेकिन जब हम प्रैक्टिस सेशन करेंगे ना, ये नियम हम याद कर करके फिर प्रैक्टिस सेशन करेंगे ना, तो फिर मज़ा आएगा। देखो कष्ट है, कष्ट में क्या होगा, क के आगे विसर्ग फिर ट, ठीक है ना, ट है तो इसका आधा षटकोण बनाना है। देखो ये हलंत है, इसका मतलब ये आधा है, ठीक है ना, ये आधा षटकोण बना दिया। नी प्लस फल, अब देखो हमने क्या था, प फ होता फल, पतंग उड़ाएगा फल उड़ाएगा तो वही आधा श। निष्पाप प पतंग, पतंग उड़ाएगा तो आधा श। अब यहाँ पे देखो त, तरबूज खाएगा तो क्या हो जाएगा, सांप आ जाएगा। <laughs> कैसे भी याद कर लो भैया हमें। <laughs> देखो तरबूज आधा स, ये स लगेगा फिर वो स नहीं लगेगा। ये तीनों स के नियम हैं। षटकोण कब लगेगा, षटकोण कब बनेगा, कबूतर टमाटर खा के पतंग उड़ाएगा, ठीक है ना। ज़्यादा चरखा खातोगे तो सलगम मिलेगी तुम्हें इनाम में, और तरबूज खाओगे तो सांप आ जाएगा, ठीक है। ऐसा मैंने किया है, आप और भी बेटर बना सकते हो, आप, आपका अच्छा दिमाग चलता है। नमः प्लस ते, अब तरबूज खाओगे तो क्या हो जाएगा, सांप आ जाएगा, तो आधा सपेरा वाला सांप वाला। और निश्चय, च है, च चरखा काटोगे तो क्या बनेगा, सलगम मिलेगी, आधा च। अब देखो मन है प्लस ताप, ताप त तरबूज खाओगे तो क्या हो जाएगा, सांप आ जाएगा, आधा च। हरी हरी प्लस चंद्र, च चरखा काटोगे तो क्या मिलेगा, सलगम मिलेगी, ठीक है ना। <laughs> ये आप ऐसे ही मज़े मज़े में आप अच्छे से इनको कर सकते हो, ठीक है ना। अब अगला एक नियम और देख लेते हैं, बस दो तीन ही नियम हैं इसके, ज़्यादा नियम नहीं हैं। अब देखो ए आ हो ओ हो ओ बन जाता है। देखो संधि का कब, जब वो तो थे पहले दो अक्षर, पहले दो अक्षरों की देखो कहानी खत्म है। अब पीछे के तीन अक्षर हैं, ठीक है ना, पीछे के तीन अक्षर कचट तप वाले क ठ ख ख ग प फ, ये इनका रूल हमने कर लिया। अब पीछे वालों का करते हैं, क ख क कर लिया, ग घ अंग ज झ य ड ढ, यानी पीछे के तीन वर्ण हैं और या या र ल है तो इसका ओ बन जाएगा भाई, किसका, जो विसर्ग है उनका ओ बन जाएगा। अब देखो मन प्लस वियोग, ठीक है, मन प्लस वियोग तो मनो वियोग हो गया, ठीक है। यस प्लस दा, यशोदा, ठीक है ना भाई। स्वर भी है, स्वर वी ई ई तो स्वर हो गया ना। ये सब प्लस धा, धा धरा, तो ध या ध क्या है, त थ द ध, कहाँ गया, लिखा नहीं मैंने, धरा, ये गलत लिख रखा है, नहीं, क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण त थ द ध त थ ओ, ये ध आएगा भाई यहाँ पे, मैंने ही गलत लिख रखा, मैं सोच रही ये ध क्योंकि देखो ये ऐसे है, यहाँ पे लिख दे दिखा देती हूँ, त थ द ध न ऐसे होता है, ये मैंने ही गलत कर रखा है, हाँ ये गलत था भाई, ठीक है। अब देखो धरा, मैं यही सोच रही थी तीसरा वर्ण भी नहीं है, चौथा भी नहीं है, ये कैसे हो गया। देखो ये ध, ये तो यशोधरा, इस विसर्ग का क्या बन गया, ओ बन गया। अब यहाँ पे ज है, देखो ज तीसरा वर्ण है तो मनोज, मन है प्लस ओज, विसर्ग संधि है, ठीक है ना। अब सरोज, सनोज जो भी है तो इनमें भी क्या है, विसर्ग संधि है, ठीक है। अब विसर्ग में ई उ, उनमें तो ए आ था, इनमें ई ई उ ऊ वो विसर्ग संधि, उनमें तो ए आ था। देखो न में ए मिक्स था, यस में ए मिक्स था, ये तो हाँ ये बताना भूल गई मैं, क्या सोच रहे होंगे आप लोग भी। देखो ए आ है, ए आ के बाद यानी ए आ मिलेगा यहाँ पे, फिर विसर्ग मिलेंगे, फिर तीसरा चौथा पांचवा में से कोई भी मिल सकता है तो ओ बनेगा, ठीक है ना। यहाँ पे देखो न में ए था, यहाँ पे श में ए था, श में ए था, मैं न में ए था, ठीक है ना। यहाँ पे ए आ से पहले फिर फिर विसर्ग और फिर तीसरा अक्षर, ठीक है। अब यहाँ पे ई ई उ ऊ मिलेगा, ठीक है ना, तो इस इसका आधा र बन जाएगा, ठीक है ना। आधा र कैसे बनेगा, जैसे नी प्लस भर, अब यहाँ पे ई है, देखो न ई, न प्लस ई तो क्या हो गया? नी, ठीक है। अब नी विसर्ग फिर भर, प फ भ भ, तो ये भर आ गया। तो अब क्या बन जाएगा? ये आधा र बन जाएगा, यानी अब ये निर्भर बन जाएगा, ठीक है। पहले क्या था, उसमें सिर्फ ए आ थी, सिर्फ ए आ हो तो ओ बन जाएगा, ए आ तो ओ बन जाएगा, ई ई है तो र बन जाएगा, ठीक है ना। अब देखो, देखो ऐसे भी याद रख सकते हैं कि ई ऐसे होगी, ई रे रे जैसी है, ऊ में भी ये रे जैसा ही है, ठीक है ना, उल्टा हो गया ये। तो ऐसे कैसे भी करके याद करो, याद रखना हमें, ठीक है। अब नी प्लस भर निर्भर, दू प्लस जन दुर्जन, नी प्लस भर भिक निर्भीक, ठीक है ना। तो ये भ है और ये ई है, ई है ऊ है, ई ऊ है, ई ऊ का मिक्स हो, ई और ऊ दो ही याद रखने हैं। विसर्ग से पहले अगर ई है ऊ है, छोटी ई भी हो सकती है भाई, ऊ है, तो ये र बन जाएगी, ये ये ऐसे रखना याद। तो विसर्ग का क्या बन जाएगा? र बन जाएगा। अगर विसर्ग से पहले ए आ है तो ए आ का ओ बन जाएगा, ठीक है ना, फिर ये ओ बन जाएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आज थोड़ी लंबी वीडियो भी बन गई है, और आपको कैसा लगा, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है तो कमेंट ज़रूर किया करें। और ए, वैसे भी व्यू बहुत कम हो रहे हैं, बनाने का मन तो नहीं करता लेकिन फिर भी मैं बनाती रहती हूँ। कमेंट ज़रूर किया करें। Thank you.